क्या आप सोच सकते हैं कि कोई माता पिता अपनी उस बेटी का जीते जी नुक्ता कर सकते हैं, उसकी गोरनी कर सकते हैं, उसकी तैरवी कर सकते हैं, जिसने माता पिता की इच्छा के खिलाफ जाकर किसी अन्य जाति के युवक से भागकर कोर्ट में शादी कर ली। जी हाँ, ऐसा हुआ है और यह एक अनोखी घटना मानी जा रही है। माता पिता ने भी जीते जी अपनी बेटी का नुक्ता इसलिए कर दिया कि बेटी ने थाने में माता पिता को पहचानने से इनकार कर दिया। थाना प्रभारी के सामने बेटी ने कहा, मैं नहीं जानती ये कौन लोग कौन हैं। उसके बाद शर्मिंदा हुए माता पिता वहाँ से चले आए। उन्होंने समाज के लोगों से चर्चा की और उसके बाद एक ऐसा चौंकाने वाला निर्णय लिया जो सभी को हतप्रभ कर रहा है। उन्होंने हिंदी रीति रिवाज अनुसार मृत्यु भोज करने का निर्णय लिया और बाकायदा उसकी पत्रिका छपवाई गई, जिसमें बेटी की मौत 25 जुलाई को होना बताया गया। यानी जिस दिन बेटी ने शादी की वही दिन उन्होंने उसके लिए मौत का बताया और उसकी मृत्यु उसका मृत्यु भोज 2 अगस्त को रखा गया। पिता ने शोक पत्रिका छपवाकर रिश्तेदारों के यहाँ, भाई भाई बंधुओं के यहाँ पहुंचाई और इस पत्रिका में स्पष्ट रूप से यह लिखा कि योग लिखी गांव कुचड़ोद से भगत राम तथा गोपाल मंडोरा का राम राम। बंसी अपरंच अठे गोपाल मंडोरा की सुपुत्री शारदा मंडोरा का स्वर्गवास दिनांक 25 सात 2019 को हो गया है। दिन है गुरुवार, जिनकी आत्म शांति हेतु गोरनी कार्यक्रम निम्नानुसार रखा गया है। सो आप पधारजो। मेहमान आगमन गुरुवार दिनांक एक आठ दो हजार उन्नीस शाम से। गोरनी एवं शांति भोज का कार्यक्रम शुक्रवार दिनांक दो आठ दो हजार उन्नीस प्रातःकाल नौ बजे से। स्थान है कुमावत समाज धर्मशाला परिसर, कुचड़ोद तहसील, जिला मंदसौर। और इसमें विनीत में है भगत राम मंडोरा, जो संभवतः लड़की के पिता हैं, गोपाल मंडोरा कुमावत कुचड़ोद। इसमें बाकायदा उनका मोबाइल नंबर दिया गया है, जिसका नंबर है seven three five four eight five zero six nine three. जबकि शोकाकुल में जो नाम दिए गए हैं वे परिवारजनों के हैं और इनमें है बद्रीलाल, राधेश्याम, भेरूलाल, मोहनलाल, धन्नालाल, राजाराम, मुकेश, लाला, कमल, बनवारी, अनिल, नितिन, कन्हैयालाल, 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 मनसुख, विराट एवं समस्त मंडोरा कुमावत परिवार। सबसे बड़ी बात यह है कि चौंकाने वाली इस घटना में जो बात सामने आ रही है उसके अनुसार लड़की के माता पिता ने आखिर इस तरह का निर्णय क्यों लिया? क्या प्रेम विवाह करना गुनाह है? और अगर प्रेम विवाह किया भी था तो लड़की ने अपने माता पिता को पहचानने से इनकार क्यों किया?
अगर लड़की अपने माता पिता को पहचानने से इनकार नहीं करती तो संभव है कि माता पिता के मन में ये बात नहीं आती कि आज से ये लड़की हमारे लिए मर गई। कुल मिलाकर प्रेम विवाह के बढ़ते प्रकरणों के बीच यह जो मामला हुआ है, यह बेहद चौंकाने वाला है और जीते जी संभवतः पहली बार ऐसा हो रहा है कि प्रेम विवाह करने वाली लड़की की गोरनी या उसका नुक्ता या उसकी तहरवी करने या उसका मृत्यु भोज करने का निर्णय किसी परिवार द्वारा लिया गया है। इस पूरे प्रकरण में चौंकाने वाली बात यह है कि लड़की का नाम शारदा ने यह स्पष्ट लिखा कि वह जिस लड़के के साथ नौ साल तक स्कूल में पढ़ी है, उसका नाम है भगत और उससे उसकी दोस्ती है और उसी के साथ अब वह शादी रचाने जा रही है। कुल मिलाकर उसने यह स्पष्ट किया कि उसे भगत से प्यार हो गया था और इसीलिए वह भगत के साथ शादी रचा रही है। शादी रचाने के बाद कुल मिलाकर माता पिता के सामने जो उसने इनकार किया, वही इस पूरे विवाद की जड़ बताया जा रहा है।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.